आदिन नदाना विरमनी सिखाप दिंसमद यानी आदिन नदाना विरमनी सिखाप दिंसमद यानी जैत्वन की गतार पाथा है धंपद नमबर 69 या 59 एककम 79 ये उपल वर्ना की कहानी है बेसिकली जो वर्णा सब्द हैस में उपल और वर्णा समझें क्या है वर्णा का मतलब होता है वे आधा और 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 वर्ण जिसको बाद में वर्ण बोला गया रे लगाया गया जबकि रे पाली में नहीं होता जैसे सेत वर्ण बोलेंगे सेत का मतलब सफेद वर्ण का मतलब रंग जैसे सामा वर्ण बोलेंगे तो सामा का मतलब होता है साम का जो सालक जो काला जैसा रंग होता है वो श्यामा रंग बोलते हैं इसको सेत को श्वेत बोलते हैं जैसे पीत वर्णा हो गया पीला वर्ण वाला जैसे हरत वर्णा का मतलब है हरय रंग वाला लोहित वर्ण का मतलब है तावे या लोहित जैसे रंग वाला और अगर लोह वर्ण लोह वर्ण का मतलब होता है तावे और लोहित जैसा, और लोहित माने होता है रंग, तो लाल रंग यानि खून जैसे रंग वाला, तो इसका मतलब वर्णा का मतलब रंग होता है, और बाद में जो सेत लोग थे, यानि जो बहार से आये सफेत लोग, उनको अवण कहा गया, अवण का मतलब है जिनका नहीं था कोई भी यहां के लोगों को सुवर्ण कहा गया यानि जो सुनेरा रंग रखते थे हिरन जैसा रंग रखते थे और जो जैसा सूरज का ढलता हो रंग होता है वैसा रंग रखते थे उनको सुवर्ण कहा गया जो भारत के काले लोग थे और जिनका रंग नहीं था उन करते थे सावित्थी के अंदर सावित्थी में उनकी एक सुंदर वीटी थी बहुत ज़्यादा सुंदर थी उसका जो रंग था वो नीले कमल चैसा था तो नाम पढ़ गया उपल वर्णा उपल वर्णा एतनी सुंदर थी कि राजे से लेके और नीचे तक के जितने भी लोग थे वो सब उससे शादी करना चाहते थे सब उसको गण करना चाहते थे सब उसके साथ रहने चाहते थे उपल वर्णा के मामा का एक लड़ालका था जिसका नाम था नंद मानवक नंद मानवक उसको बचपन से बहुत आशकती थी उपल वर्णा ने जब देखा कि हर एक व्यक्ति उसके सरीर को प्यार करता है, उसकी सुन्दर्टा को प्यार करता है, उसके सरीर को पाना चाहता है, तो उसे सरीर से विरक्ति हो गई, सरीर से घिरना होने लगी और वो भगवान बुद्ध के संग में सामिल हो गई, विकुन संग में उसने वहाँ दिख्षित होगे दिख्खा ले ली और वो इतनी पारंगत हुई दिख्खा में कि वो अरत भी हो गई अब उसका सिर्फ इतना टाइम था कि वो अपना चारी का करती थोड़ा बहुत खाना खाती और अपने सरीर को पकने का इंतियार करने लगी पकने का मदर है कि जब उसकी डैथ और जब उसकी मिर्तु आ जाए जो नंद मारक था नंद मारक एक दिन जब वो चारी का करने गई भिकुनी उपल वर्णा तो उसकी कुटिया में छिप गया और जब वो बापस आई तो उसने उसके साथ में व्यवचार किया बलातकार किया चोकि उपल वर्णा भिकुनी बन गए थी अरत बन गए थी सरीर उसका कमजोर था वैसे भी महिलाओं का सरीर कमजोर होता है विरूद काम नहीं आया और नंद मारक ने जबर जस्ती बलातकार व्यवचार किया उसके बाद जैसे वो बाहर निकला उसका एक पेट से सटक राया और वो मर गया नंद मारक मर गया ये कखा ये कहानी भिक्कु संग में चर्चा का विसे बनी और भिक्कु ने पूछा कि क्या अब जो ये भिक्कुनी है क्या ये अभी अरत है तो भगवान बुद्द तो पारगामी थे पारगामी होने के नाते रोने कहा कि जब नंद मारक ने व्यवचार किया उस समय जो उपल वरना थी उसके मन में किसी भी प्रकार का संभोग का या व्यवचार का या सरीर से कोई आशक्ती या राग का या कोई ऐसी तरशना उसके मन में नहीं थी वो सिर्फ एक डेड बोडी के हिसाब से थी यानि कि जैसे जीवित लास होती है उसकी अपनी कोई कामना अपनी कोई छंद या अपनी कोई इक्षा उसमें इन्वाल्ब नहीं हुई इसलिए वो जैसी अरहत पहले थी वैसी अरहत अभी भी है तो हमने पूछा कि नंद मानक क्यों मर गया यैसे बहार निकला पेर से टकड़ा के क्यों क्यों मर गया तो भगवान ने बताया कि जो वेबचारी होता है जो चोड़ करता है जो गरत काम करता है जो पापी होता है वो उसके पाप करम उसकी जो बुद्धी है जो उसकी समझ है जो उसकी जानकारी है और जो उसकी सेहन सीलता है उसको हर लेते हैं खतम कर देते हैं पाप करमी बहुत तेजी से अपने पाप कर्म को छपाने के में भागता है दोरता है और उस चक्कर में वो असाब धानी बस जल्दी से मारा जाता है अगर वो ना भी मारा जाए तो पाप कर्म उसको धीरे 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 उसके मन को मारते रहते हैं वो बहुत सड़ सड़के और गल गल के बेचन होके मरता है और उसके बार अगर वो थोड़े समय जीवित भी रहे तो जहां वो जन्म लेता है तब भी उसकी निरे जो कम है यानि कि जो उसके दुख वाले कम है पाप वाले कम है वो इसके साथ जाते हैं, जहां भी पैदा होगा, वो दुख ही भोगेगा और वैसे भी एक भिक्कु या एक भिक्कुने के साथ व्यवचार करना या उसे हत्या करना एक ऐसा अपराद है, जिसका लाखों करों सालों तक कोई भी इलाज नहीं है उसको निरह में उसको तीब्ल बेदना हैं, उसको ऐसी बेदना है जो उसको दुख देती रहेंगी, वो सेहनी ही पड़ेंगी यह बहुत बड़ा, सबसे बड़ा जिसको पाप बोलते हैं, उसमें यह आता है ऐसा कहकर उन्होंने देशना दी, आप अगर ध्यान देंगे तो अगर कोई चोर चोरी करता है, तो वो वहाँ से तेरी से भागता है अकसर चोरी करने वाले जब भागते हैं, तो उनकी मोड़साईल कहीं टकरा जाती है, या कहीं उनकी कार टकरा जाती है, या कहीं वो लड़ खड़ा कर गिर जाते हैं, या वो समल के निचल पाते किसे टकरा जाते हैं, या वो जल्दबाजी में अपना कोई सामान छोड़ ज जाते हैं या वो आपस में लड़ बैठते हैं या वो और अपराथ पराथ करते चले जाते हैं ऐसी आपने हजार उप पिछर देखी होगी कि जब अपराथ करके अपराथ ही पिछर में भागता है सनीमहौल में भागता है तो वो comfortable नहीं रहा पाता उत्तेज नामें और परेशानी में और अपने पाप कर्म को छपाने के लिए लगाता लगातार परेशानी में उलस्ता रहता है पुलिस पीछे पड़ जाती है उसके घरवाले उसको एक्सेप्ट नहीं नहीं करते समाज में उसकी इज़त नहीं होती और जो चोरी का सवान वो लाता है उससे तो वो पयोग भी नहीं कर सकता किसी को बता भी नहीं सकता कि चोरी का सामान है इस नहीं मैं उसको पयोग कर रहा हूँ यह चीजे प्राकर्टिक रूप से भगवान बुद्ध ने अपनी जब धमता ग्यान प्राप्त किया बोधी प्राप्त की तो उस समय उन्होंने एक एक चीज को एनलेसिस किया और देखा जो मन से और सरीर से दोनों जुड़ी हुई है कि मन अगर चोर होगा तो सरीर कितनी तरह से बीमार होता है और मन अगर चोर नहीं होगा तो सरीर कितनी तरह से अच्छा होता है धमपद गाथा नंबर 69 इस प्रेकार से है मधुवा मैयती बालो याव पापंग ने पच्चती यदा चे पच्चती पापंग बालो दुखंग निगच्चती मधुवा मैयती बालो मधुवा बोलते हैं शहद को मैयती माने मानता है बालो माने मूड याव माने जब तक पापंग माने पाप को ने माने नहीं और पच्चती माने पकता है यानि कि जब तक किसी मुर्ख का, इग्नोरेंट का, अग्यानी का पाप नहीं पकता है उसको दुख नहीं देता है, तब तक वो उसको मधू, हनी और शेहर जैसा मीठा मानता है यानि जितना पाप करम करता है, चोरी करे, चकारी करे, वेफचार करे यहाँ पर वो वेफचार कर रहा है तो वो उसको बहुत मीठार बहुत अच्छा लग रहा है जब तक उसका दुस्ट परिणाम दुख परिणाम दुख का परिणाम या उसका जो परिणाम आने वाला है खराब जब तक वो नहीं आता नहीं पकता यदाचे पच्चती पापंग बालो दुखंग निकच्चती यदाचे यानि जब और पच्चती पकता है पाप जब उसका पाप पकता है बालो दुखंग निकच्चती निकच्चती का मतलब गिर जाता है दुख में बालो यानि मूड जो है जो इग्नोरेंट है जो अग्यान अपने पाप के पकते ही फिर वो दुख में गिर जाता है फिर उसे कोई नहीं निकाल सकता फिर वो मध्धु के समान मीठा नहीं रहता फिर वो कड़वा हो जाता है जहिला हो जाता है ये इस गाथा का है कि जो उसका भाई था उस भाई ने जो पाप किया उसके बाद उसकी मि वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धमकी वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाहिए या इसकी जो लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप यूटूब पर चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सब का है, हम जो ब पूधं सेनं गच्छादी धन्म सरेन गच्छादी धन्म सरेन गच्छादी पूधं सेनं गच्छादी धन्म सरेन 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 गच्छादी पी संघंसे नो गच्छानु बुखियं पी संघंसे नो गच्छानु तथियं पी बुद्दंसे नो गच्छानु ततियं पी घुटंग सर्मं गच्छामी ततियं पी धंगमर सर्मं गच्छामी ततियं पी घंगमर सर्मं गच्छामी ततियं पी संगर सर्मं गच्छामी ततियं पिसन्दं सर्णं तर्शामी साथु, साथु, साथु कामेस मिछचरविर्मनी सिख्खाप दिंग्समाधियानी कामेस मिछचरविर्मनी सिख्खाप दिंग्समाधियानी कामेस मिछचरविर्मनी सिख्खाप दिंग्समाधियानी कामेस मिछचरविर्मनी सिख्खाप दिंग्समाधियानी कामेस मिछचरविर्मनी सिख्खाप दिंग्समाधियानी